तपती धूप और भीषण गर्मी में भूख प्यास से तड़पता पचहत्तर वर्षीय वृद्ध अपने ही मकान की छत पर छटपटा रहा था। आसपास के लोगों ने जब पुलिस को यह जानकारी दी तो पुलिस कर्मियों के भी होश उड़ गए। स्थानीय लोगों के मुताबिक पत्नी एवं दो पुत्रों की उपेक्षा के शिकार महादेवराव डोनबाजी गुलाबे तकरीबन दो माह से अकेली छत पर रह रहे हैं। उन्हें दिन में एक वक्त पानी और कुछ खाने को दिया जाता है। परिजन साथ इसलिए नहीं रहते कि अब वह किसी काम के योग्य नहीं रहे। सूचना मिलते ही एपीआई रायगोंडा पाटिल ने सहकर्मियों को तत्काल घटनास्थल पर पहुंचने के निर्देश दिए। रविवार की दोपहर तकरीबन साढ़े बारह बजे पुलिस कर्मियों के मयूर नगर मानस मंदिर के पास प्लॉट क्रमांक पचास में दस्तक दी। महादेव उठकर खड़े होने की भी स्थिति में नहीं थे। मकान की छत पर पहुंचकर रायगोंडा पाटिल ने जब पानी की बोतल सामने रखी, महादेव की आंखें छलछलाई। बोतल से उन्होंने पानी पी लिया। पूछताछ में महादेव राव ने बताया कि परिजन उनकी देखभाल नहीं कर रहे हैं, न पेट भर भोजन मिल रहा है, पानी भी नसीब नहीं हो रहा है। भूख प्यास से बेहाल महादेव राव का शरीर बेहद कमजोर नजर आया। पुलिस दल ने कर्तव्यनिष्ठ का परिचय देते हुए महादेव राव के पोषण का इंतजाम किया। साथ ही परिजनों को सख्त हिदायत भी दी कि वे उनकी उचित देखभाल करें। महादेवराव के दो पुत्र हैं। बड़ा पुत्र प्रवीण गुलाबे मजदूरी करता है व छोटा पुत्र अमर गुलाबे टाइल्स फिटिंग का काम करता है। पत्नी प्रभाबाई गुलाबे घरेलू महिला है। स्थानीय लोगों के मुताबिक महादेवराव लकवाग्रस्त है। बीमारी के कारण कमर से नीचे का हिस्सा काम नहीं कर रहा है। बीमारी के चलते परिजनों ने महादेवराव को छत पर ही रख छोड़ा है। छत पर एक लोहे की चारपाई है, न बिस्तर है न चादर, बस चारपाई पर महादेवराव दिन गुजार रहे हैं। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, INBCN NEWS nagpur.